भाई बिग बॉस का सीजन स्टार्ट होने वाला है, बिग बॉस सीजन 18 आने वाला है, सबने सुन लिया है और सबको ये बात की खबर धीरे धीरे लगना स्टार्ट हो गई है कि सितंबर महीने का अंतिम दिन आ रहा है और अक्टूबर स्टार्ट होते ही उनका favourite show Bigg Boss season 18 आ रहा है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर अभी तक उनके अंदर बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, लोगों के अंदर, आपके अंदर बहुत सारे क्वेश्चंस हैं कि कौन से कंटेस्टेंट फाइनल हो चुके हैं बिग बॉस के लिए और कौन अभी भी यहाँ पे क्वेश्चन मार्क में है। हालांकि दोस्तों कई सारे चैनल्स ने इसको लेकर के ऑलरेडी रिपोर्ट बना रखा है कि बहुत सारे लोगों का उन्होंने नाम बोल दिया है, बट आपको बता दूं उसमें से हाफ ऑफ the name जो है वो ऑलमोस्ट बैकआउट कर चुके हैं और कुछ लोगों को लिटरली दोस्तों यहाँ पर बिग बॉस के मेकर्स ने इस बार सबक सिखाया है। जनरली दोस्तों हर बार बिग बॉस के मेकर्स क्या कर रहे थे कि जो भी चीज़ें यहाँ पर डिमांड हो रही थी सेलिब्रिटीज़ के द्वारा वो सब कुछ मानने के लिए तैयार हो जा रहे थे, सारे रिक्वेस्ट को मान रहे थे और सब कुछ यहाँ पर जो भी उनका डिमांड होता था खाने पीने को लेकर के मिनिमम विक्स वाला, वो सब कुछ यहाँ पर उनको प्रोवाइड करवाया जा रहा था। बट इस बार बिग बॉस के मेकर्स भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर अपने तरफ से दिखा रहे हैं कि भाई हमको भी यहाँ पर ये दिखाना है कि ये शो के वजह से बहुत सारे स्टार बनते हैं, ना कि बहुत सारे स्टार्स की वजह से ये शो बनता है। ये चीज़ यहाँ पर क्लियर कर देना चाहते थे और इसके वजह से इस बार बिग बॉस के मेकर्स ने कई सारे डिसीजंस जो हैं बहुत ज़्यादा हार्श लिए हैं। हाँ, कहीं ना कहीं यहाँ पर एक डिसीजन जो है जो सबको ऑलमोस्ट पसंद आ रहा है वो है दोस्तों कि बिग बॉस के अंदर इस बार इन्फ्लुएंसर्स जो हैं वो कम होंगे, जिसका कहीं ना कहीं जरूरत भी था। दोस्तों हमें वो ओल्ड वाला फॉर्मेट चाहिए जो कि कई सारे लोग डिमांड करते हैं कि भाई बिग बॉस है, इसमें टीवी सेलिब्रिटीज़ को रहने दो, क्योंकि इन्फ्लुएंसर्स की अपनी जगह है, वो यूट्यूब पे बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, कुछ लोग इंस्टाग्राम पे अच्छा काम कर रहे हैं, बट टीवी पे टीवी स्टार्स को ही आने दे, ऐसा बहुत सारे लोगों का डिमांड है। इससे शो की हाइप भी कम होती है और लोगों का इंटरेस्ट भी कम हो रहा है इसके अंदर से। लेकिन दोस्तों इस बार का जो नेम आया है उसमें कई सारे नाम, जितने भी नाम अभी तक मालूम चले उसमें से एक भी नाम इन्फ्लुएंसर का नहीं है। इसका मतलब एक अच्छा और पॉजिटिव शुरुआत कह सकते हैं बिग बॉस सीजन 18 का। चलिए बताते हैं आपको कि कौन कौन सा नाम जो है यहाँ पर बहुत ही अच्छा और यहाँ पर कहीं ना कहीं इंटरेस्टिंग नाम लग रहा है। दोस्तों कुछ नेम तो वाकई में मुझे भी पसंद आए अभी दोस्तों, जिसमें से नायरा बनर्जी जो पहला नाम है दोस्तों, आपने बिग बॉस के यहाँ पर बहुत सारे बार आपने सुना होगा कि नायरा आ रही है, लेकिन पिछले बार आपने देखा था कि खतरों के खिलाड़ी के अंदर उन्होंने काफ़ी अच्छा किया था और वहाँ से लोगों को बहुत ज़्यादा वो पसंद आई थी। कई सारे लोग चाहते थे कि नायरा को वो बिग बॉस के घर के अंदर देखें, उनके रियल पर्सनैलिटी को देखें। तो चलिए आपको मौका मिलने वाला है, वो आपको दिखने वाली है। दोस्तों कुछ नाम यहाँ पर मैं इस लिस्ट में ऐसा बताऊंगा जो कि यहाँ पर आपको कोई चैनल ने नहीं बताया होगा, बट आपको बिग बॉस सीजन 18 के अंदर वो देखने को मिलेंगे। आप इस चीज़ को नोट कर सकते हैं। जी हाँ, जिसमें से एक नाम तो मैं आपको दूसरा ही नाम बताने वाला हूँ।
मुस्कान बामने का नाम आ रहा है दोस्तों, इसको आपने अनुपमा के अंदर देखा होगा और कई सारे टीवी शोज को इन्होंने किया हुआ है। अब इनका नाम आ रहा है दोस्तों और ये ऑलमोस्ट कंफर्म्ड है, ऑलमोस्ट क्या कह लीजिए आप इसको कंफर्म लिस्ट में मान सकते हैं, ये आ रही हैं बिग बॉस सीजन 18 के अंदर। हाँ, अब दोस्तों ये जो तीसरा नाम है उस पर थोड़ा सा अभी भी कंफ्यूजन बना हुआ है, बट दोस्तों ऑलमोस्ट ये भी कंफर्म ही माना जा रहा है शहजादा धामी का। ये नाम दोस्तों पिछले साल भी आ रहा था बट वो आ नहीं पाए थे उनके कुछ डेट्स की वजह से, बट अभी दोस्तों इनको कंफर्म की लिस्ट में डाला जा रहा है। अब दोस्तों यहाँ पर जो आगे का नाम है वो यहाँ पर निया शर्मा का नेक्स्ट नाम है। इनका नाम कई बार इस सीजन में भी आया हुआ है और ये बात आपको बता दूं कि अभी शो के स्टार्ट होने से पहले चार बार इनका नाम बैकआउट वाले लिस्ट में भी जुड़ चुका था, लेकिन दोस्तों अब क्योंकि फाइनली कुछ दिन बचा हुआ है शो को, तो अभी ऐसा बोल सकते हैं हम कि ये नाम कंफर्म है अभी फ़िलहाल के लिए, ऐसी लिस्ट आ रही है। अब यहाँ पर लास्ट मोमेंट में आपको पता है कि पिछले साल भी कुछ लोग लास्ट डे पे बैकआउट कर गए थे, जिसकी वजह से कुछ नए एंट्रीज को लाना पड़ गया था, जिसमें से मुझे याद आता है कि सोनाली करके एक नाम था, वो यहाँ पर उनको लास्ट मोमेंट पे ऐड किया गया था दोस्तों। तो वो काफ़ी ज़्यादा मतलब ये सारी चीज़ें जो है बिग बॉस के अंदर हो नहीं काफ़ी ज़्यादा पॉसिबल, बट अभी निया शर्मा को कंफर्म मान सकते हैं आप फिलहाल के लिए। वहीं दोस्तों एक नाम आ रहा है यहाँ पर देव चंद्रिमा का कि वो भी यहाँ पर आ रही हैं रॉय का, कि वो यहाँ पर सुहागन करके एक सीरियल आया हुआ था, चुड़ैल सुहागन करके कुछ सीरियल था, कलर्स के अंदर ही आया हुआ था, उसमें इन्होंने निया शर्मा के साथ ही काम किया था, उनका भी नाम दोस्तों यहाँ पर कंफर्म बताया जा रहा है। अब दोस्तों एक नाम जो बहुत ज़्यादा कंफर्म है और उन्होंने आप लोगों ने उनको हाल फिलहाल में ही देखा है, जी हाँ, खतरों खिलाड़ी में करणवीर मेहरा को आपने देखा है और वो कंफर्म कंटेस्टेंट के अंदर आ चुके हैं और वो आपको 100% देखने को मिलने वाले हैं। चलिए अब मैं आपको कुछ नाम बताता हूँ जो कि मेरे पास आए हुए हैं, जैसे चाहत पांडे का नाम आया हुआ है, वो आने वाली हैं। अभी दोस्तों उनमें से कुछ नाम है, समीरा रेड्डी का है, कशिश कपूर का है, ये सभी लोग जो है दोस्तों टीवी एक्ट्रेस भी रह चुकी हैं और कुछ मूवीज़ में भी इन्होंने काम कर रखा है। अब ये सारे नाम हैं। करम राजपाल, इनका नाम दोस्तों कंफर्म बताया जा रहा है कि ये आपको 100% देखने को मिलने वाले हैं। वहीं पे दोस्तों शोएब इब्राहिम, हालांकि उन्होंने साफ-साफ मना कर जरूर दिया है बट अभी भी ऐसा बताया जा रहा है कि वो आने वाले हैं, तो मान के चलते हैं कि वो भी अभी कंफर्म कंटेस्टेंट के लिस्ट में है। दोस्तों मैंने कुल मिला के आपको लगभग लगभग जान खान का नाम है, बट ये दोस्तों इसको कंफर्म मत मानिए, बहुत सारे लोग इनको बोल रहे हैं बट ये कंफर्म नहीं है। इन्होंने अभी 2-3 बार बैकआउट कर लिया। साथ ही साथ कुछ लोग जैसे धीरज धूपर वगैरह का नाम था, आपको ऋत्विक का नाम आ रहा था, तो दोस्तों ये सारे नाम जो है अभी बैकआउट भी कर चुके हैं। बहुत सारे लोग तो अभी भी बता रहे हैं कि भाई वो लोग आने वाले, बट ये लोग बैकआउट कर चुके हैं। लास्ट मोमेंट इनकी कुछ डील है जो नहीं हो पाई है, जिसकी वजह से ये लोग बैकआउट कर रहे हैं। दोस्तों आपके फेवरेट कंटेस्टेंट कौन हो सकते हैं या आप किसको चाहते हैं कि अभी भी इस लिस्ट में वो नाम जुड़ जाए, कमेंट करके अपनी ओपिनियन में जरूर बताइएगा।